वो दो विश्यों पर बहुत अधीक हैं पहला विश्य है चंद्रायान 3 की सफल लेंडिंग और दूसरा विश्य है दिल्ली में G20 का सफल आयोजन देश के हर हिस्से से समाज के हर वर्ट से हर उम्र के लोगों के मुझे अंगिनत पत्र मिले हैं जब चंद्रायान 3 का लेंडर चंद्रमा पर उतरने वाड़ा था तब करोणों लोग अलग-अलग माध्यमों के जरिये एक साथ इस घटना के पल पल के साक्षी बन रहे थे इसरो के यूटूब लाइव चेनल पर असी लाग से ज़्यादा लोगों है इस घटना को देखा अपने आप में एक रेकॉर्ड है इससे पता चलता है कि चंद्रयान 3 से करोणों भारतियों का कितना गहरा लगाव है चंद्रयान की इस सफलता पर देश में इन दिनों एक बहुत ही शांदार क्वीज कम्पिटिशन भी चल रहा है प्रश्णस परधा और उसे नाम दिया गया है चंद्रयान 3 महा क्वीज माई गौव पर्टल पर हो रहे है इस कम्पिटिशन में अब तक 15 लाग से ज़्यादा लोग हिस्सा ले चुके है माई गौव की सरुवात के बाद यह किसी भी क्वीज में सबसे बड़ा पार्टिसिपेशन है मैं तो आप से भी कहूँगा कि अगर आपने अब तक इसमें हिस्सा नहीं लिया है तब देर मत करिए अब इसमें छे दिन और बचे हैं इस क्वीज में जरूर हिस्सा लीजिए मेरे परिवार जनों चंद्रयान 3 की सफ़ता के बाद G20 के शांदार आयोजन ने हर भारतिये की खुशी को दोगुना कर दिया भारत मंडपम तो अपने आप में एक सेलिब्रिटी की तरह हो गया है लोग उसके साथ सेल्फी घिचा रहे हैं और घर्व से पोस्ट भी कर रहे हैं भारत ने इस समीट में आफ्रिकन यूनियन को G20 में फूल मेंबर बनाकर अपने नेत्रुत्व का लोहा मनवाया है आपको ध्यान होगा जब भारत बहुत सम्रुद्ध था उस जमाने में हमारे देश में और दुनिया में सिल्क रूट की बहुत चर्चा होती थी यह सिल्क रूट व्यापार का बहुत बड़ा माध्यम था अब आधुनिक जमाने में भारत में एक और इकनोमिक कोरीडोर जी-ट्वेंटी में सुझाया है यह है इंडिया मिड़लिस्ट यूरोप इकनोमिक कोरीडोर यह कोरीडोर आनेवाले सेंकुड़ों वरसो तक विश्व व्यापार का आधार मनने जा रहा है और इस तिहास इस बात को हमेशा याद रखेगा कि इस कोरिडोर का सुत्रभात